इस शिश्ष ने गोतम बुद्ध वगवान से पूछा था कि आपने तो भूत कुछ प्राप्त किया है सब कुछ जाना है थोड़ा हमें भी बतलाईए तो बुद्ध कहते हैं कि जितना भी मैंने जाना है उसरफ ऐसे ही है जैसे प्रत्वी में से कोई एक कण को मैंने जान लिय हो यह अनन्त को यह परमेश्वर को कोई नी जान पाया है यह अनन्त है अखंड है अचेद है अभीद है अद्वैतम अच्छुतम अनादिम अनन्त रूपम आध्यम पुरान पुरुसम नवयोवनम्च वेदे सु दुरलभम अदुरलभम आत्म भागतो गुविंदमादि पुरुसम तमावं भजामी वेदे सु दुरलभम उन्हें जानने के लिए चलोगे तो कभी नहीं जान पाओगे सु दुरलभम वेदे सु दुरलभम अदुरलभम आत्म भक्तो लेन आत्म भक्तो यानि जो भगवान के परम प्रेमी भक्त हैं अर्जुन जैसे उदव जैसे प्रलाद महराज जैसे धुरु महराज जैसे अदुरलभम उनके लिए अदुरलभ है उनको भगवान को समझ पाना बड़ा सरल है क्यों प्रेम आत्म भगतों क्योंकि उप्रेम ही भगते हैं प्रेम बड़ी चीज़ है प्रेम से ही परमेश्र को जाना जा सकता है और कोई कारण नहीं है कि शास्त्रों से ज्ञान से जानने की कौशिश करी तो व्यर्थ हो जागा बगवान को तो प्रेम से ही जाना जा सकता है प्रेम को ही भगती काहा है भगती विलोच नेन प्रेमान्यन चुरिता भगती विलोच नेन भगती भरे नेत्र होने चाहिए भक्ति के चक्षु होने चाहिए प्रेम के चक्षु तब उनकी पहचान होती है जल्दी से पहचान होती है फिर उजर्रे जर्रे में नजर आते हैं जर्रे जर्रे में है जहांकी भगवान की किसी आखवाले ने इसकी पहचान की वो छोटी-छोटी चिडियों में भी वोई बसा हुआ है फूलों में उसी की गंद है सुरिये में उनी का प्रकाश है जल सरोतों में जल में स्वाद वोई है अगनी के रूप वोई है वायू के इसपर्श वोई है आकाश में जो शब्द गुंसता है वो स्वेम भगवान ही है यह भगवान के कलाएं हैं विभूतिया हैं भगवान ने कहा कि वेदों में रिगवेद मैं हूँ लेइन कभी हम यह उठा के नहीं देखते हैं जल सरोतों में गंगा मैं हूँ आज वेज्ञानी के इस नतीजे पर पहुँचें कि संसार के जितनी भी नदिया हैं उनसे 25 गुणा अधिक ऑक्सीजन गंगा के जल में है इसलिए उसका महत्व है यह बिदेश के वेश्टन कंट्रीज के वेग्जान साइंटिस्ट ने इस बात को प्रूफ किया है लेकिन हमारे शास्त्र अनादिकाल से कहते चले आ रहे हैं कि गंगा भगवान विश्णु के चर्णों का धोया हुआ जो चर्णा मरत है वो जल है जो ब्रह्मा जी ने अपने कमंडल में रखा था और भागीरत के प्रार्थना करने पर उस में से कमंडल में से एक धार जमीन प्राही वो गंगा है उसका मैत तो है साइंटिस्ट तो इस चीज को नहीं पहचान सकेंगे जान सकेंगे लिए उन्होंने जो अपनी यंत्रों से जो खोजबीन की है उन्होंने पाया कि विश्व में जितनी भी नदिया है उनसे 25 गुना अधिक ऑक्सिजन जीने की शक्ती गंगा के जल में है इसलिए गंगा जल का बड़ा महत है और जब आदमी शरीर त्यागता है तो गंगा जल उसको एक टप का डाल दो तो तुरंति विश्व बगवान की याद करता है कि विश्व के चर्णों से आई हुई है उसकी परमगती हो जाती है अंतमतास हो गता बगवान की याद करती हुए शरीर छोड़िया है तो धन्न हो जाता है उप्राणी यम्यम वापी स्मरं भावं अब ब्यास करेंगे जीवन भर तब ही भगवान की अंत समय में याद आती है और अंत समय में याद बनी रही भगवान की तो निश्चित रूप से आप भगवान के धाम के वासी बन सकते है बैकुंठ के वासी बन सकते है केवल कहने मातर से नहीं कि पिता जी का स्वर्गवास हो गया या वेकुंट सिधार गए कहने से नहीं कहने से काम नहीं चलता ओता आत्मा को तसलिद देने के लिए बोलते हैं ऐसे या उनको गए हुए प्राणी का सम्मान करने के लिए बोलते हैं ऐसे सीधा नहीं बोलते कि मेरा बाप मर गया बोलते हैं स्वर्गवास हो गया चिठ्थियों में लिखते हैं पिता जी का स्वर्गवास हो गया है फलाने दिन बारुआ है जरूर पदारना हरी कृष्ण हरी कृष्ण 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 हरी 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 राम, हरी राम, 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 हरी, हरी, ये परम रह्ष्मई महा मंत्र भगवान को रिजाने का, इसके नामों का जिनोंने आस्वादन किया है, उनको ये प्रभाव मालूम है, ये हमारी आत्मा को, हमारी भावना को निखारने के लिए बहुत बल्शाली मंत्र है, क्योंकि स्वैम भगवान की पवित्र नाम इसमें है Holy Names of God पवित्र नाम ही आपको पवित्र कर सकते हैं बागी तो कोई जरिया नहीं है जिए कपड़े में मेल जमा हो तो साबुन चाहिए तो तुरंत साफ और उज्वल हो जाता है Sunlight साबुन हो एकदम उज्वल हो जाता है ऐसे ही आपको कोई ऐसा पवित्र परम शक्तिवान नाम चाहिए जा भवना को उज्वल करे हमारे और हमारी भवना उज्वल होगी तब ही हम सुखी होँगे यह कभी नहीं भूलना हम जितनी गंदी भवना के होंगे उतने ही हम दुख में होंगे, पूरी तरह, पेन, एंग्जाइटीज, काम, क्रोध, मद, मोह, मतसर, लाल, ये सब हमको सताएंगे, चारतों से घेरेंगे, ये छे दुश्मन कहा इनको, सडरी पूफ, ये सबसे बड़े दुश्मन है, हमारा पतन करने के लिए, हमको राश करने, हमारा हराश करने के लिए, हमको नरक तक लिए जाने के लिए, इनसे बचना चाहिए, यहाँ पर तीन गुणों का सत्रवे अध्याय में भगवान स्री कृष्ण ने बहुत विशेज जोर दे करके अरजिन को कहा है, बोला है, ज्ञान उपदेश किया है, सरदा के भी समय में बतलाया, कि सरदा जो इरदे में होती है, सरदा का उदए होता है नाभी से, नाभी के इंदर से, इरदे में आकर कि इसका फूल खिलता है, सरदा बलवती होती है, सरदा के बिना प्रेम उद्य नहीं होता पहले सरदा उद्य होती है सरदा में प्रेम रुपी फल पकते हैं सरदा ही नहीं है आपको बगवान के प्रती या किसी के प्रती तो प्रेम कैसे उद्य होगा पिर सरदा कैसे उद्य हो ये भी समझ लेना चाहिए क्योंकि सरद्धा उद्ध होने के लिए हमको तत्व ग्यान चाहिए तत्व ग्यान से हमारी भावना उज्वल होती है एक माँ अपने बाँ बेटे को पुत्र को छोटे बच्चों को बार-बार नाम ले लेके पुकारती है तो उनके प्रती बहुत इसने है पैदा हो जाता है जन्म के समय ना रहा हो लिए बच्चा दो साल का तीन साल का चार साल का आठ साल का डवलप जैसे जैसे बढ़ता है ऐसे ही और अधिक प्रेम बढ़ता है मा का क्यों? क्योंकि वो बार-बार उसके नाम ले लेके दिन में सौ बार पुकारती है अरे बेटे, अरे रामलाल, अरे कृशनलाल, अरे जो भी नाम रख दिया हो तो प्रेम उद्य होता है ऐसे कभी हम हरी को अब उनके नामों से पुकारते हैं तो हरी के प्रति हमारे इर्दे में प्रेम जागरी तो हता है प्रेम जागरी तो हता है तो फिर उनको जानने की कोशिश करते हैं जानने की कोशिश करते हैं भगवान को तो शास्त्रों को कॉंसल्ट करते हैं ज्ञान प्राप्त करते हैं गुरुजी के चरणों में बैठते हैं जिनको अनभव हो गया है रिलाजिशन हो गया है भगवान का आत्मा का साक्षातकार हो गया है भगवत साक्षातकार हो गया है ऐसे संतों के चरणों में जा उस इश्वर को पैचाना जाना वो ज्ञान उबदेश करता है। उनके वाक्यों में सर्द्धा पैदा होती है, गुरु के वाक्यों में। फिर उन वाक्यों से प्रभु में सर्द्धा पैदा होती है, परमिश्वर में सर्द्धा पैदा होती है। तवी तो भगवान स्री कृष्ण ने उब्देश किया तद्विधी प्रणी पातेन परीप्रशनेन सेवया उब्देख्षंती ती ज्यानम ज्यानिनस तत्व दर्शिना है अर्चुन तु मेरे किसी ऐसे भक्त की शरण में जा जो मुझे तत्व से जानता हो वो तुझे ग्यान उब्देश करेगा जिस ग्यान को प्राप्त करके तु मुझे जान लेगा तो ग्यान से भगवान को जाना जाता है, सरदा पैदा होती है, सरदा से प्रेम के हमकूर निकलते हैं, प्रेम के फल पकते हैं, ब्रक्ष पड़े, बेल फैलते हैं, प्रेम लता, प्रेम की बेल, मीरा बाई जैसे गाती है, अब तो प्रेम फैल गई, अब तो बेल फैल गई, आनंद फलोगी मेरो तो गिर्धर गोपाल दूसरो ना कोई अभी तो गुरू को भी गिर्धर गोपाल के भीतर ही देख रही है मीरा क्योंकि गोपाल के भीतर ही सब हैंivanore रचक्रमाविश्ण समाईथ रशारा अधिश्व灰मान्स समाईध है। इसलिए तो अद्वत कहें के बोला भगवान को, कि सब कुछ तो उसके अंदर ही है, हम भी, आप भी, सारे पसूप, पंची, जल, तालाब, समुद्र, सब भगवान के अंदर हैं। तो गुरुजी भी भगवान के अंदर ही हैं, बारनी। मीरा कहती है कि मेरो तो गिर्धर गोपाल, दूसरो न कोई, जाके सिर्पे मोर मुकुट, मेरो तो पती सोही। संतन धिंग बैठ बैठ, लोकलाज खोई, संतन के बीच में जाकर मेरा नाच ने लगी, भगवान के गुणगान करने लगी। तात मात भाई बंधू, आपनों न कोई, मेरे तो गिर्धर गोपाल, दूसरों न कोई, अस्वन जल सीच सीच। अब तो चट पटाती है प्रभू से मिलने, बहुत बियोगी नहीं बन गई, भगवान के विरह में, भगवान से मिलने के लिए मीरा का हिरदय चट पटाने लगा, तो चट पटाता है भगत मिलने को, तो प्रेम के आशू मरते हैं, मिलने के लिए कभी रुदन करता है, कभी हंसता है कभी कि महा बहाओ में चला जाता है मेरा बाई कहती है अस्वन जल सीच सीच प्रेम बेल बोई अब तो बेल फैल गई आनंद फल होई मेरो तो गिर्धर गोपाल अरी मा मेरा तो गिर्धर गोपाल है और दूसरा कोई नहीं है भगवान की शरण में आये भगवान के पवित्र नामों का जाप किजिए इस शरण मा आने का एक सीधा मार्ग है उन्हें कभी नहीं बिसा रहे, बिसा रहे, उठते बैठते, सोते जागते, नाते दोते, खाते पीते, चलते फिरते, बच्चों को खिलाते, कमाई करते, कभी भी भगवान को नहीं बुलाईे, भगवान आपके इर्दे में आपके प्रते एक छोटे से छोटे भाव को भी आपके कर्मों के विचारों के साक्षि हैं। पूरे विश्व के साक्षि भगवान है। आत्मा के अंदर वो विशेष्टा है जो परमात्मा के अंदर है, परमीश्वर के अंदर है। अंशरूप से, जैसे सागर की बूंद में वोई गुण तत्व है, जो सागर के अंदर है, जैसे सागर सॉल्टी है, ऐसे यो बूंद भी सॉल्टी है, तरल है, ऐसे ही हम बगवान के ये अंश हैं, आत्मा हैं, इसलिए गुण धर्म हमारा और हमारी पेवर कॉंशियसनेस का भगवान से मिलता है एक दम, लेन हम उसे स्थित्य पर नहीं है, हम पेवरिटी को खोच चुके, इसलिए अभी भगवान को भी पहचानते नहीं हैं, अब भगवान को तो दूर अपने आपको ही नहीं पहचानते और जीवन जीते हैं या तमोगुण में, या रजोगुण में, कोई-कोई संत सतोगुण में जीता है अपनी जीवन को, कोई-कोई पुर्णात्मा सतोगुण में जीती है अपनी जीवन को, नहीं सतोगुण सुखकारी है, इसलिए तो भगवान ने देखो, यहां पर कितना सुन्दर इसलोकों में इतीनों गुणों का वर्णन किया है आहार का चैप्टर रखा भगवानने सत्रु अध्या के प्रारव में आहार भगवानने क्यों रखा क्योंकि यह मनुष्य यह प्राणी यह पंची यह देवता यह देवियां यह ब्रह्मा बड़े-बड़े सभी आहार के ही रूप है यह साड़ा हमारा शरीर यह आहार का ही स्वरूप है जो जो आहार हमने किया खाया पिया वो यह तो डवलप हुआ है चाहे वो मा के गर्व के अंदर कुछ आहार मिला हो या भार आने पर इस्तन पान करके मिला हो या बड़े होने पर अन जैसा भी अन खाया हमने अन खाया वेजटेबल्स खाई फ्रूट खाई दूद पिया माखन मलाई खाई उसे से यह शरीर डवलप हुआ है तो प्रारम में टीचिंग देने वाली मा है वो पहला गुरू है समाज का यह शरीर का बच्चे का अपनी बच्चे का मा गुरू है जैसे जैसे माँ उसको खिलाती पिलाती है बच्चा खाता है पीता है और बड़ा होता जाता है और उसकी भावना में वो जैसा भी खिलाती है वैसा जड़ पकड़ लेता है कि यही भोजन अच्चा है, मेरी माँ खिला दिये, इसमें दोश क्या है, शुद्ध दूद है गाय का, पनीर है, मक्षन है, घी है, मिसरी है, गन्य का रस है, सुंदर गेहूं की रोटिया है, बास्मति चावल है, खाखा के में, में शरीर खुश है परसन्नू, तो जो शुद्ध माँ होती है, वो सतोगुनी भोजन खुद भी करती है, अपनी पती को भी करवाती है, और अपनी बच्चों को भी करवाती है, तो उस परिवार के शरीर सतोगुन में प्रबल होते हैं, उनके भावना में, मन मस्तिस्क में, बुद्धी में सतोगुन प्रबल हाई होती है वागि रजोगुन नीचे दबा रहता है तमोगुन और भी बिल्कुल दब जाता है स्वत्रोगुन दबा देता है लिए जिन घरों में बच्चों को वाइल एंटी फूड खिलाते हैं बच्वन से ही कैंकडे का सूप पिलाओ गव के बच्चडे कटते हैं संसार में उचलते हुए खिलाओ कंचडे बिच्चु खिलाओ मक्की मच्चर खिलाओ टूना मचली खिलाओ सूर, तीतर, कबूतर खिलाओ, जैसे जैसे खिलाओ, खिलाएंगे बच्चे को और खुद भी खाएंगे, ऐसे उस परिवार में, शरीर पैदा होती है, वो दुख दाई है, वो रजोगुन और तमोगुन के अंदर वो परिवार बढ़ा होगा, वो अंदकार में बठकेगा, बीमारियों में छट पठाएगा, अपने इस जनम को भी खराब करेगा, और अगले जनम को भी खराब करेगा, बच्चे दारू पियेंगे बड़े होगे, क्यों उनके पिताजी ने उनको सिखा दिया सारा, यह सीख गए, पिताजी बड़े ड्रंकार थे, तो बड़े होके बच्चे क्या करें, वो भी ओई कर रहे हैं, और और अउरत क्या करें बेचारी, वो भी पीती है, लेकिन साइन्टिस्ट भी बहुत क्लोज में गए हैं, कि शराब, ज्यादा शराब पीने से, यह हमारे ब्रेन के सेल्स नस्ट हो जाते हैं, पूरी तरह, आदमी बिक्षिप पागल की तरह हो जाता है, जीते जी, ड्रंकार्ट, फिर भी ओऊ कहते हैं, थोड़ी मात्रा में एक पैक जैसे लगा लिया, खीक है, उचित है, लेज शास्तर तो वो थोड़ी मात्रा में भी अलाव नहीं करता, आईरवेद तो बिल्कुल अलाव नहीं करता, ना कोई जान को देने वाले और दुखों को देने वाले हैं, रजोगुन है ये, तमुगुन है, तमुगुन तो पूर्ण तया विनष्ट कर देता है, नहीं, मनुष्य का ही नहीं, सभी प्राणियों का भोजन प्रकरती ने नियूक्त किया है, मनुष्यों के उपर दो विशे स्क्रपा भगवान की स्वयम की है उपदेश करते हैं शास्त्रों में भगवान ने गीता में कहा है कि पत्रम पुस्पम फलम तोयम यो में भक्तिया प्रैश्यति तद हम भक्ति उपरतम अशनामी प्रियतात्मना हम जो मेरा भक्त प्रेम से मुझे कोई बेज़िटेबल पत्रम पत्ता गोभी पत्ते पत्ते की सब्जियां बहुत आते हैं आप जानते हैं चोड़ाई पालग पत्ता गोभी पत्ते में सारी वेज़िटेबल आ गई है पुस्पम फूल फूल गोभी फूल गुलाब के फूल कमल के फूल कमल डंडी कमल ककडी यह सब सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्सब्स बटत्रो खोड़िकार करता हूं। मैं भी पैग मार लेता हूं। कि मेरे भकत ने अरपन किया। ने भगवान ने नहीं का। तोयम मिंस जल। जल के लिए बोला। शुद्द जल। ये शुद्द लोग होते हैं, सात्विक बुद्धी के लोग होते हैं, वो जल पान करते हैं, जल पीते हैं, ना कि शराब कोको कोला भी और पैपसी कोला भी उनके लिए बीमारी का घर है नहीं पी थे है ही प्रूफ है इस बात का ये न्यूयर्क सिटी के अंदर यहां के गवर्नर कितनी कौशिश मायर, मयूर कितना कौशिश करते हैं इसको बंद करने के लिए कि ये सुगरी चीजें मत पियो पैपसी कोला, कोको कोला इसे डाइबेटिक्स परकड़ती है बीमारी आप है बढ़ती है नहीं तोयम जल फिर दूद है, मक्षने, मलाई है, घी है, दही है, अम्रित है पांच अम्रित का हाई आइरवेद ने और शास्त्रों ने, पंच अम्रित, दूद है, दई है, घी है, मिश्री गुड़ कन्य का रस है, मीठा, ये सब अम्रित जल है, ये पांच अम्रित है, पंच अम्रित कहके बोला, भगवान को अरपन करते हैं, जिसे हमारी बुद्धी में गुसे, कि जो जवान परमिश्वल सुहेकार कर रहे हैं, ये कितनी उत्तम होगी, इसलिए उनको अम्रित का नाम दिया, इस अम्रित है, ये मरते हुए को भी जिला देते हैं, जो गवान पालाओ, प्रोटक्शन दियाओ, जंगली जानवरों से बचायाओ, रखाओ, वो आपको और आप अपनी बच्छे को जो दूद रिलीज करती है वो दूद का बहुत महत्व है उस दूद का पान करना चाहिए पीना चाहिए वो गुणकारी दूद है लेकिन जिन गायों की डेरी में से डेरीयों में से दूसरी पडोसी गायों को ले जा ले जाके काटा जा रहा है और जो बच गई बैलैंस में उनको अननेचुरल प्रकरत रूप से एक लंबा इंजक्शन दे करके और थुनों में एलेक्ट्रिक मसीन की द्वारा जो दूद को निकालते हैं खीचते हैं वो दूद में कहां प्रेम और कहां वो तत्व जो तत्व एक सुन्दर पाली हुई गाय के दूद में होता है याद रखिए जब मा भी अपने बच्चे को दूद पिलाती है इस्तनपान कराती है तब वो जिस हिसाब से भी इस्तनपान करा रही है उसी प्रकार से उस दूद से उस बच्चे की बुद्धी और मन डवलप होते हैं और भावना इसलिए जो सच्चे इरदे की माता है वो बच्चों को दूद पिलाते हुए इस्तनपान बोटल का दूद नहीं अपनी इस्तनपान तो दूद पीता है बच्चा और एक हाथ में गोदी में बच्चा है दूद पी रहा है और दूसरे हाथ से उसके बालों में उसके अंग- भरा होगा वो जिएगा जब तक लेना आजकल तो अस्पताल में पैदा होता है बच्चा हुआई बोटल शुरू कर देते हैं वो भी मा के द्वारा नहीं नर्सेज या दाई-माई घर पर जो भी कोई अपने क्या बोलते हैं नैनी रख लेते हैं गर की जो सर्वेंट लेड वो उनको दूद घोड़गार के देती है कि पीले टाइम हो रहा है मुझे जानेगा मेरा वक्त हो गया पीले पीद पी नहीं कुवाम पड़ कैसे ही प्रेमेर्द है में प्पन पेगा बच्चे के अहार का बड़ा महत्त है हमारी शरीर जो यह दिखाए दे रहे हैं यहार के रूपे यह अन्द में कोश है शास्त्र पांच कोशों का वर्णन करते हैं उसमें पहला अन्द में कोश है अन्द में कोश क्या है यह हमारा शरीर दूसरा प्रान में कोश है जो हमारी ब्रीधिंग्स चलती है प्रान वाईव अंदर जाती है और अपान भार आती है यह दू परकोटे के बीतर बैठी हुई एक आत्मा है उसका वरनन करती है शाथ कि यह अन्न में कोश है पूरा छैपिट का पिर प्राण में कोश है इनका बहुत बड़ा-बड़ा महत्व है इनका आपकी सांसों का आपके प्राणों का चलने का क्या प्रियोजन है वो प्राण ऐसे ही काम करवा लेता है क्रोध में जब प्राण वायू पान अपान चलता है सांस लेते हैं और सांस छोड़ते हैं क्रोध में कुछ और रूप हो जाता है इनका बोजन करते हैं उस समय कुछ और रूप हो जाता है सोते हैं जब और रूप हो जाता है कहिए कि प्राण में कोश ही आपके रूप को चेंज करता है आपके वातवन को चेंज करता है तो आपकी प्राण में कोश भी अन्न में कोश के बाद निर्मित हुआ बना है